संदीप सैंडी, तुम्हें चश्मा लग गया बेटा? मुझे भी लगा है चश्मा। रिक्वेस्ट करो रिकॉर्डिंग ज्यादा टाइम तक रखने के लिए। ज्यादा टाइम तक रखने के लिए किस चीज के लिए बेटा? मैं देख रहा हूँ काफी लोग कमेंट कर डालें, क्या क्या कमेंट किए हो भाई, क्या क्या कमेंट किए हो बता दो मेरे को, मैं भी देख लूं एक बार। हाँ बच्चे, ये सब लोग बोलने दो, ज्यादा इफेक्टिव होगा पीडीएफ बात सर को। नेटवर्क डिजिटल काफी क्वेश्चन से बुकलेट में मिस हो जाएगा। क्या बात कर रहे हो, मुझसे भी शेयर कर दो, करूंगा तो मैं ही ना अल्टीमेटली। हाँ क्या बोल रहे हो बता दो एटलीस्ट, तभी तो पता चलेगा। नहीं अभी ऊपर क्या डिस्कशन चल रहा था तुम लोगों का, क्या डिस्कशन कर रहे थे मैं देख रहा था, वो थोड़ा सा तुम लोग का डिस्कशन बहुत लंबा चौड़ा हो जाता है। हाँ बताइए क्या डिस्कशन चल रहा था, बताओ ना मेरे को। मेरे को नहीं बताओगे तो यहाँ कुछ नहीं होगा Genique पे, ठीक है। पीडीएफ क्वेश्चन सर या तो शेयर करवा दीजिए, एटलीस्ट क्वेश्चन को मत हटाइएगा ऐप से। क्वेश्चन को मत हटाइएगा मतलब? ये संदीप तुमको कौन बोला क्वेश्चन हट रहा है ऐप से? किसी ने बोला क्या आपसे? कौन बोला? Genique का कोई इंसान ने बोला? Genique का कोई मेंबर हो जिसने आपसे ऐसा बोला हो पीडीएफ हट जाएगा? किसने बोला बता दो मेरे को। किसी का भी नाम ले सकते हो, मेरे सामने तो किसी का भी नाम ले सकते हो ना, ठीक है। संदीप किसने बोला बेटा कि पीडीएफ हट जाएगा? कोई बोला क्या? कहां है ये कमेंट सर? अब अब कोई कमेंट नहीं कर रहे हो तो गलत बात है ना, मुझको बताओगे नहीं तब तक कैसे पता चलेगा मेरे को? सर कहां है ये एक कमेंट था? नो सर, नहीं, ऊपर कुछ चल रहा था, मैंने देखा ऊपर काफी लोग कुछ बातें कर रहे थे, ये कर दूंगा वो कर दूंगा। क्या कर दोगे भाई, कुछ क्या कर दोगे मेरे को बता दो एटलीस्ट। कुछ करने वाले हो तो मुझे बता दो बेटा, मुझे नहीं बताओगे तो कुछ नहीं होगा, ठीक है। <laughs> Sir signal system and log electronics खत्म होने तक रिकॉर्डेड वीडियो, अ, रख सकते हैं क्या? क्योंकि सर ऐप लॉन्चिंग डे पर खरीदा है तो मैनेज नहीं हो पा रहा है। क्या नहीं मैनेज हो पा रहा है तुमसे? क्या नहीं मैनेज हो पा रहा है?
अक्षय ने बोला signal system and log lecture, sir PDF printing option signal system के लेक्चर ज्यादा देर तक रखने के लिए, सिग्नल सिस्टम लेक्चर ज्यादा देर तक रखने के लिए, ज्यादा देर रखने के लिए मतलब कि, आ, हमने कब तक की वैलिडिटी दी है, आप मेरे को बताओ कब तक की वैलिडिटी है उसकी। उसी पर चैट चल रहा है, क्यों चैट कर रहे हो इन सब चीजों पे। पीडीएफ शेयरिंग का ऑप्शन करवा दीजिए सर, पीडीएफ शेयरिंग का ऑप्शन करवा दीजिए सर, पीडीएफ शेयरिंग का ऑप्शन करवा दीजिए सर, पीडीएफ शेयरिंग का ऑप्शन करवा दूं, शेयर करवा दिए सर। डिस्कशन सेशन में बहुत प्रॉब्लम होता है, ठीक है। नहीं संदीप पहले ये बताओ बोला किसने कि क्वेश्चन हटने वाले हैं, पहले ये वाला पार्ट बताओ ना, क्योंकि तुम लोग के कमेंट बड़े खतरनाक टाइप होते हैं, आज जिसका हाथ पैर कुछ नहीं होता उस टाइप के कमेंट कभी-कभी होते हैं। सर जी ड्राइव में पीडीएफ डाल के हम लोगों को लिंक एक्सेस दे दीजिए ना प्लीज, इसकी प्रिवेसी भी सही रहेगा। ओके ठीक है, चलो पीडीएफ, अ, शेयरिंग का ऑप्शन बता रहे हो ना आप लोग, ठीक है। तो देखो प्रॉब्लम कहाँ होती है, प्रॉब्लम आप लोग समझो, मैं यहां पे अभी लिख देता हूं पहले, ठीक है। एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है ना बेटा, अच्छा यहां बताओ कोई जॉब वर्किंग है क्या, वो शायद समझता होगा ये सब प्रॉब्लम्स को। हाँ बेटा कोई जॉब वर्किंग है क्या, कोई जॉब वाला है क्या जो कहीं काम वाम करता होगा? हाँ बेटा नेटवर्क थ्योरम, आपको पता है किसी भी चीज का मिसयूज सबसे पहले होता है, उसका फुल यूटिलाइजेशन से पहले उसका मिसयूज होना सबसे पहले हो, हो जाता है। ओके, और खास करके ये जितना भी आपका डिजिटल में चलता है ना सब कुछ, बताया था कि वीडियो एक मंथ तक रहेगा, बाकी आप लोगों के अकॉर्डिंग हटा दिया जाएगा, क्योंकि ना हट जाए इसलिए बोल रहा हूं सर, सॉरी सर कुछ गल, अरे नहीं संदीप, देखो अगर तुम लोग मेरे से डर डर के बात करते हो ना, ठीक है, देखो यहाँ आ, आपको पता है, आपको जो भी चीज यहाँ पे आ, कई बार मैंने बोला, आप लोग कस्टमर केयर को जो कॉल करते हो या आप किसी भी जेनिक के मेंबर से आप बात करते हो ना, तो आपको कभी भी कोई भी रिस्पॉन्स अगर करता है, कोई कुछ भी बोलता है कस्टमर केयर या कोई भी इंसान आपसे बोलता है, तो आप एक चीज हमेशा याद रखा करो, वो कुछ भी अपनी मर्जी से नहीं बोलता है। ओके, कुछ भी अपनी मर्जी से नहीं बोलता है, मींस कि अगर वो कह रहा है कि ये इतने दिन के लिए वैलिड रहेगा, ये इतने दिन के लिए काम करेगा, ये इतने दिन के लिए होगा, तो आप एक चीज को हमेशा याद रखना, वो कहीं ना कहीं ना यहां से डिस्कस होके जाता है।
अगर आप सावन से बात करते हो, राकेश से बात करते हो, तो आप याद रखना हमेशा, अगर वो कुछ भी आपसे बोल रहे हैं ना कि इतना कॉस्ट लग रहा है सर, आ, इतना लगेगा रिन्यूअल के लिए, मोबाइल चेंज नहीं हो पाएगा, मोबाइल अगर कोई चेंज कराता है, एक सब्जेक्ट अगर कोई कंप्लीट किया, सिर्फ और सिर्फ एक सब्जेक्ट कंप्लीट किया और मोबाइल चेंज कराता है तो उसके लिए तीन हजार चार हजार रुपए लगेंगे। तो ऑब्वियसली वो यहीं से मेरे से पूछ के जाता है, वो उसके बाद ही आपको रिप्लाई देता है। तो आप कभी ये मत समझा करो कि वो खुद डिसाइड कर लेता है इस चीज को, क्योंकि उसको नहीं पता है कि क्या प्रिवेसी होती है, क्या डेटा सिक्योरिटी होती है, क्या क्या चीज होती है। आपको पता होना चाहिए, this is not so easy जितना कि आप समझते हो ना चीजों को कि इतना इजी सा है। तो आई थिंक मुझे नहीं लगता आप, आप सर आंखें फूट जाएंगी, प्लीज सर पीडीएफ शेयर का ऑप्शन दे दिए, वाटर मार्क कर दो सर, सबका name number so that share करें तो पता चल जाए। ओके ठीक है, ठीक है, चलो ओके, इतना टेंशन मत लो। लेकिन मैं परमानेंटली तो नहीं ओपन कर सकता, इट्स नेवर पॉसिबल। बट मैं, मैं आप लोगों के लिए देखो, हमेशा हर समय ना ये मत सोचा करो हम ही करें, कभी-कभी आप भी कर दिया करो। कभी-कभी कुछ चीजें आपसे कुछ बोली जाती है ना तो आप भी किया करो। जो भी आपके डेटा सिक्योरिटी जो होता है ना बेटा, इतना आसान काम नहीं होता है। जो लोग भी शायद कोई जॉब वॉब कर रहे होंगे उनको पता, उनको पता है, भले वहां पे कुछ भी कर रहे हो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, उनको इतना सक्सेस होता है ऑर्गेनाइजेशन की चीजों का, क्योंकि डेटा सिक्योरिटी किसी बिलीव ही नहीं किया जा सकता। आप जो ऐसे ऐसे लोग धोखा देते हैं ना, ऐसे ऐसे लोग लाइफ में, रियल लाइफ में धोखा देते हैं, भाई भाई तो सगा नहीं बचा हुआ है आज के टाइम में, तो ऐसे ऐसे लोग धोखा देना स्टार्ट कर देते हैं ना, आपको लगता होगा अरे सर इट्स अ पीडीएफ ना, कौन सी बहुत बड़ी चीज है। तो इतना जो पीडीएफ ये बनाया गया ना, उसका कलेक्शन बनाने में, इतना जो टाइपिस्ट लगे, इतना जो उसको पूरा क्रिएट करने में, इतना जो हमारा रिसोर्स लगता है, आपको लगता है वो तो क्षण भर के लिए पीडीएफ बनता है। किसी भी बुक का, मान लो कोई टेक्स्ट बुक, पांच मिनट मेरी बात सुनो पहले, मैं कर दूंगा, मैं कर दूंगा। आज क्लास कब से है? अभी से है, और कब से है सिद्धार्थ? अभी से ही तो है, और कब से होगा बेटा? आपको पता है, आप कोई बुक मान लो नेटवर्क, मान लो नेटवर्क है, network theory, okay, network theory के एक बुक का नाम आपने सुना होगा, network theory एक बुक का नाम आपने सुना होगा, कितने लोग सुने मुझे बताना इस बुक का नाम। अलेक्जेंडर सेडकू, अलेक्जेंडर जेंडर सेडकू, सुना है ना सभी ने? इस बुक का नाम सुना आपने? इस बुक का नाम सुना आपने? इस बुक का नाम सुना बच्चों? इस बुक का नाम आपने सुना है तो आप मुझे बताइए। आपको पता है, आपको पता है बहुत ध्यान रखते हैं हम, डेटा सिक्योरिटी पे ध्यान रखना पड़ता है बेटा। किस पे बिलीव करूं, किस पे बिलीव करूं, आप पे बिलीव करूं, किस पे बिलीव करूं, क्या आप पे बिलीव करूं तो क्या एक आप एक अकेले तो हो नहीं, हजारों बच्चे लाखों बच्चे होते हैं, ठीक है। किस पे बिलीव करूं? आपको पता है पीडी कोर्स कोई लेता है तो सीरियल की बेचने के चक्कर में पांच दस हजार रुपए के लिए अपनी इज्जत तक इंसान आजकल बेच देता है। आपको पता है कितने केसेस हो चुके हैं पीडी जीडी कोर्स में सीरियल की ऊपर? बता देंगे मदरबोर्ड उड़ गया, फलाना उड़ गया। आपको पता दस केस हो चुका, चार तो पुलिस रिपोर्ट भी हो चुकी है यहीं से। फिर उनके माँ बाप कॉल करते हैं कि सर ऐसा मत करिए। तो गलत कौन हुआ वहां पे? मैं गलत हूं क्योंकि मैं एक्शन ले रहा हूं। तो गलत गलत ऐसा नहीं होता बेटा, आप नहीं समझोगे इन सब चीजों को, इतना आसान नहीं है, ठीक है, समझ रहे हो? आपको पता है बुक है, this is one of the best book on network theory, ठीक है, nobody can challenge this book, okay, this is one of the best means best book है। आपको पता है कितने लोग इसकी हार्ड कॉपी रखे होंगे? बहुत कम लोग, आप में से। झूठ मत बोलना, ठीक है, झूठ मत बोलना, झूठ मत बोला करो, एकदम सच बोलना। इसकी हार्ड कॉपी बहुत ही कम लोगों के पास होगी, बहुत ही कम लोगों के पास हार्ड कॉपी होगी, क्योंकि आपको इजीली पीडीएफ मिल गया। आपने आपने कभी सोचा कितनी मेहनत हुई होगी इस बुक पे, कितना बड़ा क्राइम होता है? लेकिन इंडिया में आपको पता है इंटरनेट सिक्योरिटी, आपके डेटा प्रिवेसी, डेटा सिक्योरिटी का कोई नियम ही नहीं है। इंडिया में कोई नियम नहीं, आपको बता देना चाहता हूं, इंडिया में कोई भी नियम नहीं है। वो जो बातें करते हैं ना कि आप साइबर क्राइम को रिपोर्ट करो, फलाना ढाबा, कोई नियम ही नहीं बना, संसद में कोई पास ही नहीं हुआ आज तक कोई नियम, तो फिर किस बात का, ठीक है। ये पीडीएफ बनता है, हम कोई पब्लिकेशन करते हैं उसका पीडीएफ बन के कुछ लोग इधर उधर करने लगते हैं, ठीक है। तो मैं क्या करूं, मतलब उसके लिए पुलिस रिपोर्ट करूं, उसको पकड़ के फिर जूते जूते मरवाऊं, फिर यही करने की आप, आपको पता है, आप ये सब चीजें नहीं समझते हो। आपको पता है कितनी मेहनत लगती है एक बुक डिजाइन करने में, कभी करके देखो, कभी करके देखो, ठीक है। तो इंसान जब इसको पब्लिश किया है, आप इसकी हार्ड कॉपी नहीं ले सकते। कितना बचा लिया तुमने जिंदगी में? सात सौ रुपए, सात सौ रुपीज तुमने बचा के जंग जीत लिया, क्योंकि तुमने पीडीएफ मार लिया, तब तुम्हारी आंख नहीं फूट रही सबकी। हाँ, मैं तो हमेशा कहा ना, पीडीएफ से बेटर ऑप्शन होता, आप हार्ड कॉपी पढ़िए, आप हार्ड कॉपी लीजिए, हार्ड कॉपी से पढ़ाई करिए। हमेशा कहता हूं, जो पीडीएफ पहले मैं भी देता था ना, मैं कहता था बच्चों बेटा प्रिंट आउट निकाल के उससे पढ़ाई किया करो, हमेशा उससे हमेशा पढ़ाई किया करो। हमेशा नोट्स के लिए क्या बोलता हूं, नोट्स के लिए क्या बोलता हूं, सुनो ना, अगर मैं गलत बोल रहा हूं दो मिनट सुन लो, दो मिनट सुन लो, कुछ बुरा नहीं हो जाएगा। पांच मिनट सुन लोगे तुम्हारा नुकसान नहीं हो जाएगा। वैसे भी जिंदगी भर सब नुकसान ही किया ना समय का, तो दो मिनट कुछ फ्रूटफुल में यूज कर लो। आपको मैं चंदन सर हमेशा आके एक बात बोलते नहीं बोलते, आप सच बोलना बोलते नहीं बोलते, हमेशा बोलते हैं। जब आप लोग बोलते हो सर स्क्रीनशॉट लेना हट जाओ, ठीक है। यूट्यूब पे जब होता था, सर मुझे नोट्स का ये पीडीएफ मिल जाएगा क्या? क्यों पीडीएफ चाहिए तुमको? हाथ पेन कलम कागज नहीं चला सकते क्या? हमें लोग बोलते हैं ना, क्यों बोलते हैं? इसलिए बोलते हैं, जो हाथ से लिखते हो, जो हार्ड कॉपी जो है वो बेटा पीडीएफ में नहीं होता। लेकिन कहां मानता है कोई? इस बुक का 90% स्टूडेंट पास सिर्फ और सिर्फ पीडीएफ होगा, 10% ऐसे स्टूडेंट होंगे जो हार्ड कॉपी बिलीव करते हैं और उसको खरीदते हैं, जिसमें मैं भी हूं, समझ गए? तो आप ना किसी भी चीजों को इतना नहीं रखिए, सर लाइब्रेरी से लाए हैं, वही चीज मैं कह रहा हूं, वही चीज मैं कह रहा हूं। बहुत कम लोग ना पीडीएफ, लेकिन ज्यादातर लोगों के पास ना, ज्यादातर लोगों के पास पीडीएफ ही है, ज्यादातर लोगों के पास, मैं ये सिर्फ कह रहा हूं बस। तो आपको क्या फर्क पड़ता है किस बंदे की रॉयल्टी जुड़ी हुई है, ये बंदा जितना मेहनत किया होगा, आपको, आ, आपको यू नो वन थिंग, बस पांच मिनट और लूंगा मैं, उसके बाद स्टार्ट कर दूंगा, पांच मिनट बस सुन लेना जरा। आपको पता है नागराज सर से मेरा बहुत क्लोज रिलेशन है, Nagaraj and Kothari, you know Ragnath and Kothari sir, Kothari sir आप जानते हो इनको? नागराथ एंड कोठारी सर नहीं जानते हो तो डूब मरो बेटा, अगर इनको नहीं कोई जानता है तो डूब मरना चाहिए, ठीक है। इलेक्ट्रिकल मशीन का नाम सुना होगा, पावर सिस्टम का नाम सुना होगा, नागराथ एंड कोठारी, ठीक है। बहुत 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 क्लोज है मेरे, बहुत अच्छे रिलेशन है सर के साथ, ठीक है। एक दो बार, एक बार मैंने इंटरव्यू भी किया था, आप लोगों ने शायद देखा होगा, देखा होगा ना। आपको पता है उनकी बुक आती है, उनकी पीडीएफ लोग यूज कर रहे हैं, पता है उनको, उनको मशीन की, आपको सच्चाई बताऊं, ये वो भी नहीं बताएंगे, लेकिन मैं बता देता हूं आपको, ठीक है, क्योंकि मेरी उनसे हमेशा बात होती, हर हफ्ते बात होती। आपको पता है मैग्रा हिल से उनको साल साल भर का बीस हजार रुपए भी नहीं आता रॉयल्टी के नाम पे, समझ में आ रही इतनी बात? बुक तो पूरे इंडिया में पचास हजार लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, लेकिन बीस हजार से ज्यादा रॉयल्टी के नाम पे नहीं आता उनको उस बुक से। ओल्ड एज है उनकी, वो डिजर्व करते हैं उस रॉयल्टी के लिए, उन्होंने मेहनत किया उसके लिए। तो ये साइड कौन देखेगा? आपको ही देखना ना, तभी बोला जाता है हार्ड कॉपी खरीदो बेटा, पीडीएफ मत कन्वर्ट करो उसको। लेकिन मानते कहां हैं, मानते कहां हैं, नहीं मानते, ठीक है। तो प्लीज ट्राई टू अंडरस्टैंड, ठीक है, try to understand and believe, at least book को तो यार हार्ड कॉपी खरीदा करो, बुक को हार्ड कॉपी में लिया करो। चलो, जो पीडीएफ आपको अपलोडेड है, मैं एक काम कर सकता हूं, मैं दो तीन दिन के लिए, मैं उसके लिए जब भी कोई, जब भी कोई आपका लेक्चर स्टार्ट, आप सारे एक साथ आते भी तो नहीं, आप अपनी भी कमियां लिया करो ना बेटा, आप अपनी भी कमियां लिया करो ना। ये कोई ट्यूशन तो चल नहीं रहा कि एक बच्चे को पढ़ा रहे हैं, जो करना है एक ही बच्चे के लिए करना है। हाँ बेटा, ठीक है। तो मैं आपको बता देता हूं, आपके लिए मैं इतना जरूर कर सकता हूं, इतना पैनिक मत हो पीडीएफ के लिए, ठीक है। आपके लिए एक काम कर दूंगा, चलो कर दूंगा, डोंट वरी, ये भी सही, ठीक कर दूंगा। मैं जब भी कोई सब्जेक्ट स्टार्ट हुआ करे, जिस दिन भी पीडीएफ आपका अपलोड होगा, ठीक एक दिन तक मैं कंप्लीट डाउनलोड का ऑप्शन रखूंगा, जिससे आप उसको सेव कर सको। लेकिन बता दे रहा हूं मैं, लेकिन शॉर्ट नोट्स का नहीं दूंगा, शॉर्ट नोट्स का डाउनलोडिंग ऑप्शन नहीं दूंगा, हाँ क्वेश्चंस का दे दूंगा। क्वेश्चन जो आपको प्रैक्टिस बुकलेट के लिए मिल रही है ना, उसको मैं जरूर आपको प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसको डाउनलोड कर सकते हो, अपने सिस्टम पे सेव कर सकते हो, आप उसका प्रिंट आउट ले सकते हो, कुछ भी ले सकते हो। सिर्फ और सिर्फ एक दो दिन के लिए मैं दूंगा, इससे ज्यादा नहीं दूंगा। करेक्ट है, चलेगा, हैप्पी नाउ। चलो अब इसको फिनिश करते हैं, ठीक है। लेकिन कभी जाना करो, दूसरे साइड भी हमेशा जाना करो। अभी आपके साइड में ना, आपके कंफर्ट जोन में आकर ना मैं कुछ छीन लूं ना आपसे, बहुत बुरा लगेगा बेटा, <laughs> बहुत बुरा लगेगा। अभी तुम, तुम कुछ कर रहे हो, तुम्हारी कोई सामान हो, कोई चीज हो, उसको मैं थोड़ा सा टच कर लूं, देखो फिर कैसा लगेगा तुमको, चिलमिला जाता है इंसान। चलिए आगे बढ़े, ओके। हाँ क्वेश्चंस का ही कह रहा हूं बेटा, क्वेश्चंस का ही कह रहा हूं। ओके बेटा, मैं कर दूंगा, ठीक। अब यहां पे चलेगा ना बेटा, हैप्पी ना हो ना, अब तो एटलीस्ट वो हो जाओ हैप्पी, कम से कम हैप्पी हो जाओ, ठीक है। अब तो हैप्पी हो जाओ, करा दूंगा, don't worry, okay, don't worry. लेकिन जो भी चीज डिमांड किया करो ना, उसको एक प्रॉपर वे में रखा करो, ऐसा वाला मत रखा करो, आदेश देने वाला टाइप का डिमांड मत रखा करो, ठीक है। मतलब एक तो वैसे ही six, seven thousand, eight thousand, nine thousand के बीच में अमाउंट ले रखा हूं, मतलब उसमें सब तो कर रहा हूं यार, मतलब कितना चाहिए और। यस सर, ठीक है। तो यू मस्ट अंडरस्टैंड, हमेशा समझा करिए, ठीक है। ओके ग्रेट। शॉर्ट नोट्स आप खुद बनाइए, नोट्स अपने खुद बनाइए, मैं रिपीटेडली कहता हूं, नोट्स को हमेशा खुद बनाया करिए, दूसरों डिपेंड मत करिए, ओके। चलिए अब देखिए, अब मैं एक शिकायत और आपसे है जो कि मुझे अच्छा नहीं लगा। मैं जीओसी क्वेश्चंस जब भी देता हूं, दैट्स ग्रेट, अब एकदम एनर्जी में आ जाओ, आज नेटवर्क थ्योरम करना हम लोगों को एकदम बेस्ट पॉसिबल में मैं आपको बताऊंगा network theorem, don't worry, okay. और इसको फिनिश करना है, फिनिश करना है, फिनिश मतलब 90% तो फिनिश कर देना है, ठीक है। तो अब देखिए, थैंक यू, थैंक यू बड़ी, एकदम मस्त पढ़ाई करो बेटा, इन छोटी छोटी चीजों पर ध्यान मत दिया करो। अब देखो, अब जीओसी जो मैंने क्वेश्चन दिया, आप अपना पार्ट भी तो नहीं करते ना, ये भी तो इरिटेटिंग होता है ना। जीओसी के मैं क्वेश्चन दिया था, मैंने कल दिया था, कुछ बच्चों ने जबरदस्त किया यार, मतलब रियली हैप्पी, रियली हैप्पी, बहुत खुशी मिली। कल मैं देखा था फेसबुक पे, लगभग 10-12 बच्चों ने पोस्ट किया था जो मैंने जीओसी क्वेश्चंस दिए थे, ठीक है। हर क्वेश्चन अगर तुम ये एक्सपेक्ट कर रहे हो हर क्वेश्चन मैं आके बताता रहूं, बताता रहूं, बताता रहूं, तभी तुम करोगे, गलत बात है ना। गलत करो, सही करो, कुछ करो, फेसबुक पोस्ट तो करो। तो आपके जो बच्चों ने फेसबुक पोस्ट किया था उसमें से, उसमें से मैं बता देता हूं, 90% से ऊपर बच्चों के सोल्यूशन क्या थे, सही थे सभी जीओसी के। कुछ बच्चों के गलत थे, कुछ बच्चों गलत थे। गलत इसलिए थे कि उनकी कहीं ना कहीं कैलकुलेशन मिस्टेक हो रही थी, लेकिन प्रोसेस, प्रोसेस जो लगाए थे वो सब कोई, जितना मैंने बोला था ये देख के मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, जितना मैं बताया था उस चीज को उन्होंने बहुत अच्छे से फॉलो किया। प्रोसेस लगभग लगभग 95% बच्चों ने एकदम सही लगाया था, लेकिन कैलकुलेशन में कुछ लोग गड़बड़ी कर दिए थे, सिर्फ ओनली कैलकुलेशन। तो आपको बेटा अपनी कैलकुलेशन ध्यान देना। रेस्ट जो लोग पोस्ट नहीं कर रहे हैं, जब मैंने बोला कि आपको सॉल्व करके आप फेसबुक पोस्ट करिए बेटा, आपका वहां पे आपस का भी डिस्कशन होता है। जरूरी थोड़ी जीओसी, जब तक मैं आपको अगर होमवर्क दिया हो तो मैं भी तो एक्सपेक्ट करूं ना आप सॉल्व करोगे उस चीज को, आप सॉल्व करोगे। बट सॉल्व कितने लोग कर रहे हैं, 15-20 लोग, और वही बेचारे पोस्ट कर रहे हैं। तो क्या उन्होंने, उन्होंने बस ठेका ले रखा है, उन्होंने इंटरेस्ट है क्या केवल GATE में? आपको इंटरेस्ट नहीं बचा है क्या GATE में? Then why are you here, why are you here? फिर यहां क्यों आए, फिर क्या जरूरत थी इस चीज की? जीओसी के question one of the best question है, जीओसी के question one of the best question है, मैं ऑलरेडी बता चुका हूं आपको। वन ऑफ द बेस्ट हमेशा बोलता हूं, बेस्ट नहीं बोलता मैं कभी, best is a absolute word, best के आगे सब खत्म हो जाता है, उसके आगे कुछ बचते ही नहीं बोलने के लिए। ओके, तो जीओसी के क्वेश्चंस को एकदम सही से आपको लेना है, एकदम प्रॉपर वे में लेना है। होमवर्क में अगर मैं कुछ क्वेश्चन दे रहा हूं जीओसी के, अभी तक मैंने 5-6 क्वेश्चन होमवर्क दिए हैं जीओसी के, बट सोल्यूशन केवल कुछ ही लोगों ने किया है। ओके, आ, सब जगह। ओके आ, सर, अगर दो नोड्स के बीच में वोल्टेज और रेजिस्टेंस तो नोडल इक्वेशन क्या होगी? नोडल इक्वेशन सेम होगी जैसे लगाए हो आप। अगर कोई वोल्टेज सोर्स है उसके सीरीज में एक रेजिस्टेंस है, अगर एक वोल्टेज सोर्स है उसके सीरीज में एक रेजिस्टेंस है, दो क्वेश्चन इसी के ऊपर दिया था, तो आप सोचो, आप खुद सोच के देखो ना, क्या ये सुपर नोड बन जाएगा? अरे ना भाई, सुपर नोड बनने के लिए क्या कंडीशन होती है? या तो एक वोल्टेज सोर्स हो, या तो एक वोल्टेज सोर्स हो दो नोड के बीच में, या एक वोल्टेज सोर्स और उसके पैरेलल में कोई रेजिस्टेंस लगा हो, देन ओनली सुपर नोड जैसा कुछ बात आप कर सकते हो। बट अगर एक सीरीज में रेजिस्टेंस और एक वोल्टेज सोर्स है, देन सुपर नोड कहां से बन जाएगा बेवकूफ? सुपर नोड कभी नहीं बनेगा सुपर नोड के लिए। बट सुपर मेश में अगर सीरीज में रेजिस्टेंस है तो ऑब्वियस बात बनेगा ना, क्योंकि करंट तो उतनी ही फ्लो करेगा ना उसके अंदर। बट अगर सीरीज में रेजिस्टेंस है किसी वोल्टेज सोर्स में तो ऑब्वियस बात उसका रेजिस्टेंस तो करंट डिसाइड करेगा ना। एक सिंगल वोल्टेज सोर्स होना जरूरी है दो नोड के बीच में to make a super node. But, but in case of super mesh एक करंट सोर्स या तो सिंगल हो या तो उसके साथ कोई आपका रेजिस्टेंस भी सीरीज में जुड़ा हुआ हो, या दो तीन करंट सोर्स एक साथ पैरेलल में है दो मेश के बीच में, तो डेफिनेटली वो क्या क्रिएट करेंगे, हमेशा सुपर मेश क्रिएट करेंगे। तो आपको सिंपली अपना लॉजिक लगाना था, दैट्स इट, कुछ करना थोड़ी। तो उसमें दो क्वेश्चन थे इस तरीके जिसमें एक voltage source in series with the resistance था, कुछ बहुत सारे बच्चों ने अच्छा किया। I really appreciate your effort बेटा, अपना बस ये एफर्ट छोड़ना मत। आप अगर पंकज सर बिलीव करते हो, अगर आप इतना बिलीव करके आए हो, आपने ये बिलीव किया पंकज सर ने कुछ अनाउंस किया जी ऑप्टिमस में आए, उसके बाद इसमें सर ने वादे किए, ये कराऊंगा वो कराऊंगा, आप बिलीव अगर करते हो, जस्ट हैव फेथ, फेथ रखो बस, ओनली फेथ रिक्वायर्ड है, और अपना टाइम दो, उसको सही से यूटिलाइज करो। ओके, डेफिनेटली मैं आपके लिए जी जान दे दूंगा, लेकिन आपका पार्ट भी उतना ही स्ट्रांग होना चाहिए। अगर आपका पार्ट वीक पड़ता है तो मैं क्या करूंगा, मैं मर भी जाऊंगा तब भी कुछ नहीं होने वाला। ओके, तो you must try your best, आपको अपना सुपर्ब ट्राई करना है और करते रहना है। ओके, के आंसर, हाँ ये, ये सही डिमांड किया, जो सही डिमांड होती है मैं हमेशा बता देता हूं। Okay Sahil sir, Sahil sir कौन है बेटा? Sahil sir will take a special session GOC for one day. Okay, Sahil नाम का कोई है ही नहीं बेटा यहाँ पे। ओके सर, जीओसी के साथ आंसर लिख दिया, हाँ ये करेक्ट है आपका, ये करेक्ट है। जीओसी का ये जरूर मैं कर सकता हूं, आंसर की आपको दे सकता हूं, बट जितने भी जीओसी ना आप बिलीव नहीं करो बेटा, जो मैं आपको होमवर्क में देता हूं ना, किसी के आंसर की मेरे पास नहीं होती है। मैं इसलिए कि आप जब लिखते हो ना, ग्रुप पे पोस्ट करते हो, मैं आपका देख के मैं देखता हूं कि किस तरीके से उसको किया आपने, उसी के अकॉर्डिंग मैं हमेशा खुद डिसाइड करता हूं कि सही, तभी मैं क्या लिखता हूं, सुपर्ब। एक बार बेटा कैलकुलेशन चेक कर लेना, प्रोसेस तुम्हारा सही है। आप देखना कभी मैं ऐसे ही आंसर आपको करता हूं जब भी आप फेसबुक करते हो, सुपर्ब बेटा, आप एक बार प्रोसेस तो आपने सही किया, एक बार कैलकुलेशन आप करेक्ट कर लेना। इतने ही बोलता हूं ना, अगर आंसर की पता हो तो मैं बोल देता ना, हाँ तुम्हारा आंसर इतना है, तुम्हारा आंसर इतना है। चलो ओके, तो जीओसी क्वेश्चंस ट्राई करना है। और एक दिन मैंने बोला मैं एक दिन सेशन प्लान कर दूंगा अगर आपको लगता है, बट आपका पार्टिसिपेशन इंपॉर्टेंट है। हर चीज वीडियो ही मत मांगो कि हर चीज के लिए वीडियो दे दो सर, कितना देखोगे डेटा तुम्हारे पास इतना नहीं, ना ही तुम्हारे पास इतना समय है कि तुम पंद्रह घंटे वीडियो ही देखते रहो। चलो ओके ग्रेट, बहुत बढ़िया। नहीं आंसर की दे दिया करूंगा, मतलब फेसबुक पे दे दिया करूंगा। तो पुराने जितने जीओसी हैं, जितने जीओसी मैं सबका आंसर की आज मैं दूंगा, फेसबुक पे ही आपको दे दूंगा। आप ट्राई तो एटलीस्ट करो, अभिनंदन सर को टैग करो, आनंद साहू सर को टैग करो। क्यों नहीं करते टैग तुम लोग, करो तो कैसे नहीं मिलेगा जवाब, बिल्कुल मिलेगा, ना मिले तो मुझे बता देना, तब मुझे टैग कर लिया करो, सर जवाब नहीं मिल रहा है हमको, मैं करवाऊंगा ना, क्यों टेंशन ले रहे हो, कोई नहीं करेगा, मैं करूंगा। ग्रेट, PYQ सॉल्व किया, बहुत कम डाउट आया, सोल्यूशन देखेंगे तो ऐसा लगेगा आप ही हमें टीच करवा रहे हैं। बेटा मैं ही लिखा हूं तो ऑब्वियस बात ना, ऐसा ही लगेगा, ठीक है। मैक्सिमम चीजें मैं जो, जो भी लिखा उसमें, हाँ उसमें कुछ एरर हो तो बिल्कुल बता देना बेटा, कोई कोई वैल्यू अगर एरर हो। ओके चलें, Okay, great. Some other one will posted it. If their answer, I will check them by myself. If any, I will post it. Yeah, definitely. Srivani. Okay, at least देख तो लिया करो, जो लोग पोस्ट किए हैं उनका देख तो लिया करो, उससे भी मिलेगा। अब देखिए, अब आते हैं नेक्स्ट चैप्टर पे, chapter 2, that is your network theorem. Okay, अब नेटवर्क थ्योरम की जब बात की जाती है, देखो it's a very interesting chapter, बहुत इंपॉर्टेंट भी है। इसका रोल एंड एप्लीकेशन आपको बहुत ज्यादा मिलेगा। मैं बार-बार रिपीटेडली कह रहा हूं, रिपीटेडली कह रहा हूं, नेटवर्क का बहुत एक्सेसिव एप्लीकेशन आपको मिलने वाला है मशीन्स में, आपको पावर सिस्टम में, आपको एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स में। करेक्ट है? तो ध्यान रखना, मशीन्स को, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स को, पावर सिस्टम को, एनालॉग को अगर सुपर्ब बनाना है आपको, तो नेटवर्क आपका बहुत मींस बहुत ज्यादा स्ट्रांग होना चाहिए। That's why I am taking so much time on the network theory. Otherwise मैं फटाफट उड़ा देता इस चीज को। Okay, but I am still taking much more time, तो आप उसकी इज्जत करिए उस चीज की। ओके, बुक के क्वेश्चन सब बन गए, सुपर्ब, सुपर्ब से भी डुपर से भी ऊपर कई लोग तो किए भी नहीं होंगे, छोड़ो उनको। अब जो नहीं किया मेरे साथ, मैं अब डेली एक अपडेट लिया करूंगा और मैं देखता हूं कि सब लोग किए कि नहीं किए। जो नहीं किया, मैं एकदम फैक्ट बता रहा हूं, मैं उसको एक डाउट सेशन नहीं क्लियर करूंगा उसका, और ना ही एक डाउट मैं लेने दूंगा किसी भी जेनिक टीम मेंबर को, अगर तुम नहीं सीरियसली ले रहे हो चीजों को। ठीक, मैं बहुत जिद्दी टाइप के इंसान हूं बेटा, और मेरे सामने जिद्दी तुम भी बनना चाहते हो तो बन के देख लो एक बार, पता चल जाएगा। चलिए अब देखिए, नेटवर्क थ्योरम में बेटा सबसे इंपॉर्टेंट जो एस्पेक्ट्स हैं वो क्या है? सुपरपोजिशन थ्योरम, सुपरपोजिशन थ्योरम जिसपे क्वेश्चंस आपको बनाने पड़ते हैं, स्पेशली सुपरपोजिशन का रोल केवल अप्लाई जो करना हो, कहां कब करना मैं स्ट्रिक्टली बताऊंगा, वहीं अप्लाई करना, हर जगह मत करना सुपरपोजिशन। ओके, नंबर 2 बेटा, number 2 Thevenin, Thevenin and Norton theorem, Thevenin and Norton theorem, correct, बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट आपका थर्ड नंबर आपका आ गया, थर्ड जो आपका है वो क्या है बेटा? सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन, सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन ले लो, थ्योरम नाम दे देता हूं, कोई इश्यू है क्या? सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन थ्योरम, करेक्ट है। नेक्स्ट आपका क्या, फोर्थ क्या है? Maximum power, maximum, maximum power, power transfer theorem, transfer theorem, correct है। एंड लास्ट एंड फाइनल जो आपके लिए है, that is your reciprocity, reciprocity, procity theorem, reciprocity theorem, correct है। सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट आपका पार्ट है, जो सबसे ज्यादा आपको देखने को मिलेगा, वो केवल केवल इसके ऊपर दिखाई देता आपको, ये इतने पोर्शन पे सबसे ज्यादा क्वेश्चन इन्हीं तीन चीजों पे आप, आपको फ्रेम होते दिखेंगे जब भी GATE एग्जाम की बात करोगे, करेक्ट है।
एकदम ध्यान सुनना जो चीजें मैं बता रहा हूं, और सब चैप्टर वन से रिलेट करना, अलग से मत पढ़ो चैप्टर टू को, चैप्टर वन से रिलेट करो सिंपली। ओके, तो यहां पे आपका सुपरपोजिशन थ्योरम आपका है, उसका एप्लीकेशन, थेवेनिन का एप्लीकेशन, ये जो दोनों चीज है इसका जबरदस्त एप्लीकेशन आपको कहां मिलेगा, रेसिप्रोसिटी थ्योरम में, करेक्ट है। तो आप ध्यान रखना सब एक दूसरे से रिलेटेड टर्म्स होते हैं, हमेशा याद रखना रेसिप्रोसिटी थ्योरम पे हमेशा बॉक्स टाइप के क्वेश्चंस बहुत बनते हैं, बॉक्स टाइप क्वेश्चंस, और ये बड़े खतरनाक होते हैं, ये बड़े खतरनाक होते हैं। तो बॉक्स टाइप क्वेश्चंस में हमेशा याद रखना तीन थ्योरम का एप्लीकेशन होता है, एक रेसिप्रोसिटी, दूसरा आपका थेवेनिन, एंड तीसरा जो आपका होता है that is your superposition theorem. अगर थेवेनिन सुपरपोजिशन का कंसेप्ट एग्जैक्टली क्लियर है तो आप रेसिप्रोसिटी थ्योरम में बॉक्स टाइप क्वेश्चंस को यूं विद इन सेकंड्स में सॉल्व कर ले जाओगे, अदरवाइज आपसे बेटा हिलेगा नहीं बॉक्स टाइप का क्वेश्चन, ध्यान रखना। ओके, तो इसमें हमारे लिए केवल यही पांच थ्योरम है, रेस्ट आपका मिलीमैन थ्योरम, कंपनसेशन थ्योरम, फलाना धमाका, बहुत थ्योरम्स होती हैं, ठीक है। बट आपके लिए जो इंपॉर्टेंट, जो जिसपे हमेशा क्वेश्चन बनने वाले सिर्फ और सिर्फ ये थ्योरम्स है, करेक्ट है। तो इसको हमको एकदम ध्यान से करना है, इसमें कोई गलती नहीं होनी चाहिए, क्योंकि, क्योंकि ये जो आपका थेवेनिन एंड जो मैक्सिमम सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन एंड जो मैक्सिमम पावर ट्रांसफर थ्योरम, इसका बिगेस्ट एप्लीकेशन आपको क्या मिलेगा, पावर इलेक्ट्रॉनिक्स में, इसका बिगेस्ट एप्लीकेशन पावर सिस्टम में, इसका बिगेस्ट एप्लीकेशन कहां मिलेगा बेटा, मशीन्स में, ध्यान रखना मशीन्स में। ओके, तो एकदम क्लियर रहो कि कौन सी चीज का कहां एप्लीकेशन मिलने वाला है, तो इन तीनों चीज का एप्लीकेशन सबसे ज्यादा आपको यहां देखने को मिलेगा, करेक्ट है। तो एकदम प्रॉपरली आपको होना चाहिए, फिर बाद में प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। वेट करो बेटा, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस इसी का पार्ट है, ओके, इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कोई अलग चीज नहीं, इसी का पार्ट है, डोंट वरी। ओके, चलिए आगे बढ़े। जैसा बताते चलो, पहले पूरी पूरी चीज किया तो करो, जब ना, जब ना कराया जाए तब बताइएगा ना कि नहीं हुआ सर। ओके चलिए, ओके अब देखते हैं वन बाय वन, हटा रहा हूं इसको, आप नोट कर लो इसको, इसके बाद मैं हटा रहा हूं इस चीज को। चलो ये नोट कर लिया होगा होपफुली सबने, तो मैं हटा देता हूं बेटा। ये थ्योरम्स के ऊपर वन बाय वन हम लोग डिस्कशन करेंगे। ओके, अब देखिए <clears throat> ध्यान से देखिएगा, ओके एकदम ध्यान से, एक गलती नहीं, एकदम ध्यान सुनिएगा। ओके, अब देखिए, अब मेरे पास क्या है, सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज सुनना जरा ध्यान से। मैंने कहा सबसे पहली थ्योरम का नाम क्या है बेटा, सुपरपोजिशन थ्योरम।
सुपरपोजिशन थ्योरम एकदम ध्यान से पहले सुन लो क्या क्या चीजें होती हैं, रट्टाफिकेशन मत करना। ना तो मैं यहां कोई स्टेटमेंट लिखाने वाला हूं कि वो बुक वाला होता है ना कि जब किसी सर्किट में नंबर ऑफ इंडिपेंडेंट सोर्सेस होंगे तो एक टाइम पे एक सोर्स को एक्ट करूंगा, रेस्ट सोर्सेस को मैं डीएक्टिवेट करूंगा, तो टोटल जो रिस्पॉन्स होता है वो सुपरपोजिशन थ्योरम के स्टेटमेंट होता है। क्या करोगे जान के इसको, ठीक है, कोई मतलब नहीं है, कोई यूनिवर्सिटी एग्जाम में लिखना है क्या आपको इस चीज को, ठीक है, ये सब यूनिवर्सिटी एग्जाम के लिए पढ़ाई करिए, ये सब लिखने वाला पार्ट। ओके, तो सुपरपोजिशन थ्योरम का क्या कहने का मतलब है कि अगर कोई नेटवर्क है, तो मैंने कहा कोई नेटवर्क है, मान लेते हैं कोई नेटवर्क है, ये बेटा कोई नेटवर्क है, करेक्ट है, ये कोई आपका क्या है, यहां पे कुछ आपका रिस्पॉन्स है। रिस्पॉन्स क्या है, ये आप मान लिया यहां प्लस माइनस वी और यहां मान लिया कोई करंट आई है, एंड यहां पे आपका कोई पावर पी है, करेक्ट है। तो ये मैंने कह दिया दिस इज द एल कह लो, आई एल कह लो, इसको पी एल कह लो, ये एक नेटवर्क है। तो सुपरपोजिशन थ्योरम क्या कहता है, सुपरपोजिशन थ्योरम सिंपली ये कहता है कि अगर नेटवर्क कंसिस्टिंग ऑफ, मैं क्या लिख रहा हूं यहां पे, network consisting of, consisting of number of, number of, number of independent, independent, independent sources, sources along with, along with, along with, क्या लिखा मैंने बेटा, consisting number of sources, consisting number of independent sources along with resistances, resistances and dependent, dependent sources, sources, then, then the response, then the response, response VL and IL are the, are the function of, are the function of, function of independent, independent sources. सुन लो इस स्टेटमेंट को, ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। ओके, कि अगर कोई नेटवर्क है जिसमें इंडिपेंडेंट, डिपेंडेंट हर तरीके का आपके सोर्सेज हैं, हर तरीके के सोर्सेज, रेजिस्टिव कोई नेटवर्क है, but number of independent sources must be greater than कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। तो सुपरपोजिशन के लिए एक चीज ध्यान रखना कि number of, number of independent sources I S must be greater than कितना होना चाहिए, वन होना चाहिए। This is the compulsory condition.
अगर एक से ज्यादा नहीं है तो आप समझ लेना सुपरपोजिशन का कोई मीनिंग नहीं वहां पे। ओके, ध्यान रखना इस चीज का। तो सुपरपोजिशन थ्योरम के लिए एक से ज्यादा सोर्सेज होने जरूरी हैं। तो एक से ज्यादा अगर सोर्सेज होंगे तो आपका जो रिस्पॉन्स वीएल और आईएल होगा, वीएल और क्या बेटा आईएल जो होगा वो हमेशा फंक्शन होगा किसका, इंडिपेंडेंट सोर्सेज का। अब इंडिपेंडेंट सोर्सेज आपके दो कैटेगरी हो सकते हैं। सुनना सुनना एकदम ध्यान सुनते रहना बेटा। इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट सोर्सेज कितने टाइप होते हैं, you know very well, you know very well. क्या एक होगा, वोल्टेज सोर्स हो सकते हैं, या आपके क्या हो सकते हैं बेटा, करंट सोर्स हो सकते हैं। Voltage source and current source. एकदम आपके नोट्स टाइप का लिखा रहा हूं, आप कभी भी इतना ज्यादा लिखने की जरूरत नहीं होगी जिस तरीके से मैं लिखाता हूं आपको। ओके, तो इंडिपेंडेंट सोर्सेज ये होंगे। अब जो रिस्पॉन्स होगा, रिस्पॉन्स जो होगा, रिस्पॉन्स मैंने क्या लिखा बेटा, रिस्पॉन्स मैंने लिखा आईएल एंड यहां क्या लिखा वीएल। वीएल, ये ध्यान से सुनना मैं क्या लिख रहा हूं, बड़ा जरूरत पड़ेगी आपके ब्लैक, ब्लैक बॉक्स के टाइप के क्वेश्चन, बड़ी जरूरत पड़ती है। तो जो रिस्पॉन्स आईएल होता है और जो वीएल होता है वो हमेशा फंक्शन होगा किसका, इंडिपेंडेंट सोर्सेस का। समझ में आए, इंडिपेंडेंट सोर्सेस का फंक्शन होगा। अगर मैं मान लिया कि इस नेटवर्क में, ये फिर मैं यहां पे लिख रहा हूं, इस नेटवर्क में कोई आपके number of independent voltage sources, मान लिया VS1 है इंडिपेंडेंट सोर्स, VS2 कोई होगा, VS3 है, मान लेते हैं तीन इंडिपेंडेंट सोर्स रहे होंगे इस नेटवर्क के अंदर, एंड कुछ आपके करंट सोर्सेज भी इंडिपेंडेंट रहे होंगे, IS1 रहा होगा, IS2 रहा होगा एंड IS3 रहा होगा एंड IS4 रहा होगा, कुछ इस तरीके की चीजें नहीं होंगी। समझ में आ रही मेरी बात? तो आप ध्यान रखना हमेशा कि इस तरीके के नंबर ऑफ अगर आपके इंडिपेंडेंट सोर्सेज हैं इस नेटवर्क के अंदर, तो जो रिस्पॉन्स होगा IL and VL, not PL। कौन किसकी बात कर रहा हूं, IL एंड VL की बात कर रहा हूं। तो IL जो होगा इन्हीं इंडिपेंडेंट सोर्सेस का फंक्शन आएगा, हमेशा इन्हीं इंडिपेंडेंट सोर्सेस का क्या आएगा बेटा, फंक्शन आएगा। तो मैंने नंबर ऑफ सोर्सेस कुछ ज्यादा ले लिए, लिखने में बड़ा लंबा चौड़ा हो जाएगा, बेटर है कि मैं इसमें केवल दो ही दो रखता हूं ना, अच्छा रहेगा, दो दो रखूंगा तो मैं इजीली लिख दूंगा उसको, करेक्ट है। तो आपके पास क्या होगी, VS1, VS2, IS1, IS2, कुछ ऐसा रहा होगा, दो इन-, दो आपके इंडिपेंडेंट करंट सोर्स, दो आपके इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स। तो जो IL आएगा that will be the function of VS1, that will be the function of VS2, that will be the function of IS1, that will be the function of IS2.
समझ में आई इतनी बात? In the same way VL भी जो होगा वो VS1 का फंक्शन होगा, वो VS2 का फंक्शन होगा, वो IS1 का फंक्शन होगा, वो आपका IS2 का फंक्शन होगा। समझ पा रहे हो मेरी बात? करेक्ट है? तो आप ध्यान रखना हमेशा कि इंडिपेंडेंट सोर्सेस का फंक्शन होगा। अब इनके बीच में ये फंक्शन है ना, मतलब आईएल इसका फंक्शन होगा, इसका फंक्शन, इसका फंक्शन, इसका फंक्शन, इसका मतलब उसके साथ कुछ न कुछ कांस्टेंट टर्म भी हमेशा जुड़ के आएगी, आएगी, हमेशा आएगी, कोई नहीं रोक सकता इसको। ओके, तो आपका आईएल जो है, मान लिया K1 आपका K1 टाइम्स ऑफ VS1 आपका हो गया, जो VS1 का फंक्शन, K1 कुछ भी हो सकता है, K1 आपके जो रेजिस्टेंसेस होंगे उनकी वैल्यूज पे डिपेंड करे कितनी वैल्यू आएगी, don't care about that thing. Okay, next आपका प्लस मान लिया K2 ये होगा, प्लस मान लिया ये क्या होगा K3 होगा, प्लस मान लिया K4 हो गया। अब यहां जो साइन मैंने लिखे ये साइन कुछ भी हो सकते हैं, इस साइन के बारे में कभी मत सोचना, वो डिपेंड करेगा किसकी डायरेक्शन इधर लियो किसकी डायरेक्शन इधर लियो, जो भी हो आपका, इसके साइन कुछ भी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, बट इतना ध्यान रखना हमेशा कि वो हमेशा इंडिपेंडेंट सोर्सेस का फंक्शन होगा। सिमिलरली वीएल जब रिस्पॉन्स कर रहे हो, ये भी VS1 का फंक्शन, VS2 IS1, लेकिन यहां जो K1 फैक्टर आया या K2 फैक्टर आया या K3 आया या K4 आया, वो जरूरी नहीं है कि इसमें भी सेम आए, बट फंक्शन जरूर होगा। तो इसका मतलब चेंज क्या करने वाला है, ये केवल टर्म केवल चेंज करने वाली। तो मान लेते हैं इसमें कोई K1 डैश रहा होगा, इसमें कोई क्या रहा होगा बेटा K2 डैश रहा होगा, इसमें कोई रहा होगा K3 डैश रहा होगा, इसमें हो सकता है K4 डैश रहा होगा। करेक्ट है? तो आपके जितने भी रिस्पॉन्सेज होते हैं हमेशा इंडिपेंडेंट सोर्सेस क्या हो, क्या होते हैं, हमेशा फंक्शन होता है। हमेशा मींस हमेशा होगा, हमेशा मींस हमेशा होगा, हमेशा मींस हमेशा। एंड यहां पे लिख सकते हो आप K1, K2, K3, K4, K1 dash, K2 dash, K3 dash, K4 dash, all are constant terms, all are constant terms, और and it depends only, it depends only, only circuit, circuit condition, circuit condition. Correct है? तो ये हमेशा केवल सर्किट कंडीशन डिपेंड करेंगे कि रेजिस्टेंसेस हैं, डिपेंडेंट सोर्सेस क्या है, फलाना धमाका। तो हमेशा याद रखना कि VL and IL are the function of independent sources। ये बड़े-बड़े अक्षरों में लिख लेना कि सुपरपोजिशन बड़ा काम आएगा। कहां? ब्लैक बॉक्स के जब क्वेश्चंस आते हैं तो यही तुमको कभी क्लियर रहता ही नहीं है, इसीलिए तुम हमेशा कभी ब्लैक बॉक्स के क्वेश्चन लगा नहीं पाते। जब एक बॉक्स, दो बॉक्स, तीन बॉक्स, चार पांच बॉक्स का कॉम्बिनेशन जब क्वेश्चन देता है ना, g saviour मैंने कराया था का क्वेश्चन, आपको याद होगा, हालत पंचर हो गई थी सबकी, क्योंकि आपको क्लैरिटी नहीं है थ्योरम को। आप क्या पढ़ते हो, बस यहां क्या पढ़ लोगे, इंडिपेंडेंट में से एक को लूंगा, रेस्ट को वो कर दूंगा डीएक्टिवेट और रिस्पॉन्स आ जाए। अरे भाई GATE इतना भी ऐसे नहीं क्वेश्चन पूछेगा, उतना बेवकूफ नहीं बैठा है कि दो इंडिपेंडेंट सोर्स लगा के बोलेगा सुपरपोजिशन लगाइए। अरे भाई लगाना है तो मैं नोडल्स लगा लूंगा ना, मैं क्यों इतना लफड़ा पालूंगा उसके अंदर। ओके, तो क्वेश्चन को ट्विस्ट अगर करना है तो वो इस पॉइंट पे जरूर कर सकता, आपको ये निकालने को हो सकता है कि आपको इस फंक्शन की जरूरत पड़े। ओके, तो हमेशा याद रखना बेटा, इन च-, दसवीं बार शायद मैं बोल रहा हूं, दस से पंद्रह बार बोल दिया मैं, तुमको लग रहा होगा पागल है क्या एक ही बात को रिपीट कर रहा है, रिपीट नहीं कर रहा हूं, तुमको मैं बता रहा हूं कि तुम यही गलती मारते हो, इसीलिए रिपीटेडली इंफेसाइज करके उस पॉइंट को बोल रहा हूं कि जो रिस्पॉन्स होगा I L V L, not P L, not P L, I am saying only I L and V L के बारे में कह रहा हूं। जो वोल्टेज एंड करंट का रिस्पॉन्स कहीं पे भी, किसी भी ब्रांच में, किसी भी नोड का वोल्टेज, किसी ब्रांच का जो करंट होगा, that will be the only function of what, independent sources, and जो उसके कांस्टेंट टर्म्स के आपके फैक्टर्स होंगे उस पे केवल डिपेंड करेगा। करेक्ट है? यहां तक क्लियर हुआ तो मैं आगे बढ़ सकता हूं। यहां तक क्लियर हुआ बेटा? यहां तक क्लियर है तो ये, ये ऐसे ही बना लेना आप। ये एरो का मतलब इससे निकला नहीं है, ये कंसिस्ट कर रहा है ये चीजें, ये कंसिस्ट कर रहा है ये चीजें, करेक्ट है? तो ये इंडिपेंडेंट सोर्सेस हैं, यहां पर लिख भी दे रहा हूं मैं इंडिपेंडेंट सोर्सेस। बहुत ही माइन्यूट माइन्यूट चीजें आपको पता नहीं होती, इसीलिए आप जब कोई खतरनाक क्वेश्चन आता है तो वहां तुम झूल जाते हो। ओके, तो क्वेश्चन तो बनेगा, लेकिन क्वेश्चन में आपको ये जानना जरूरी है बच्चे कि आपको कितनी अच्छी क्लैरिटी होनी चाहिए, किस पे डिपेंड किस पे नहीं डिपेंड करेगा। ओके, इसकी एकदम क्लियर हो गया बेटा, एकदम दिमाग बसा लो और वो बुकिश वाली डेफिनेशन पढ़ना बंद कर दो, जो लोग पढ़ाते हैं फालतू वाली चीजें उसको बंद कर दो। एकदम क्लियर, एकदम क्रिस्टल क्लियर बेटा। Response I L V L is a function of independent sources always, हमेशा याद रखना, बड़ा काम आएगा ये, बहुत ज्यादा काम आपके आने वाला है न्यूमेरिकल्स में ये चीज। ओके, तो एकदम क्लैरिटी रखिए कि रिस्पॉन्स जो होगा that will be the function of I L and V L, uh, sorry independent sources. अब इंडिपेंडेंट सोर्स में चाहे करंट हो, इंडिपेंडेंट सोर्स चाहे क्या हो बेटा, वोल्टेजेस हो। नेक्स्ट नोट पॉइंट लिखिए इसके अंदर, नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट पॉइंट इसमें क्या होगा बेटा, जब भी आप रिस्पॉन्स कैलकुलेट करते हो तो आपको क्या करना पड़ता है, एट ए टाइम एक ही सोर्स को क्या करना पड़ता है, आपको कंसीडर करना पड़ता है। एक सोर्स को आप कंसीडर करते हो, रेस्ट सोर्सेस को आप क्या करते हो बेटा, डीएक्टिवेट कर देते हो। तो नीचे लिखिए, लिख लो, इसको भी लिख लो, कई लोग नहीं कहेंगे सर ये वाला पॉइंट नहीं लिखा है। लिखिए, while calculating, while calculating the, while calculating the, while calculating the, while calculating the while calculating the response, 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 we will take only, we will take only one independent source, one independent source, one independent source at a time, at a time, one independent source at a time, and, and at that time, and at that time, and at that time, all the rest independent sources, all the rest independent sources, all the rest independent sources, all the rest independent sources will be deactivated, will be deactivated, will be deactivated, will be deactivated. Correct है? अब देखिए, अब यहां पे तुरंत एक चीज आ जाती है, आप खुद सोचो, आप खुद सोचो, आप खुद सोच के देखो, ठीक है। अभी अभी मैंने कहा, मेरा एक स्टेटमेंट क्या रहा कि जो रिस्पॉन्स होगा, जो रिस्पॉन्स होता है वो फंक्शन होता है किसका, इंडिपेंडेंट सोर्सेस, या तो VS1 या तो किसका बेटा IS का, या करंट या वोल्टेज, किसी भी सोर्स का फंक्शन हो सकता है। तो ये जो मैंने स्टेटमेंट यूज किया ना, यही आपका क्या है, यही आपका क्या है, this is known as homogeneity principle. इसको हम क्या कहते हैं, this is known as homogeneity principle. तो जो आपका रिस्पॉन्स होता है that is the function of the independent source. तो यही आपका होमोजेनिटी प्रिंसिपल है, बस इसमें एक चेंज है, क्या है सुनिए, next point, next point that is really important for you now, homogeneity principle, homogeneity principle, correct है। ध्यान सुन लेना बेटा, ध्यान से सुनना जरा इसको, होमोजेनिटी प्रिंसिपल ध्यान दीजिएगा। होमोजेनिटी प्रिंसिपल क्या कहता है, सुपरपोजिशन जो थ्योरम है दो प्रिंसिपल पे ऑपरेट करती है। एक होता है होमोजेनिटी प्रिंसिपल, इसका मतलब रिस्पॉन्स जो होता है इंडिपेंडेंट सोर्स का फंक्शन होता है, एंड दूसरा होता है एडिटिविटी। एडिटिविटी मतलब है कि रिस्पॉन्स जो है हर एक इंडिपेंडेंट सोर्स का फंक्शन है, फिर सबका हमने रिस्पॉन्स का, सबका हमने क्या कर दिया समेशन, जो कि आपने किया ना प्लस प्लस प्लस, यही आपका क्या है एडिटिविटी प्रिंसिपल है, करेक्ट है। तो होमोजेनिटी प्रिंसिपल क्या कहता है, if a network, if a network और नेटवर्क और circuit, if a network और circuit having, having, having one independent source, ध्यान देना जरा, एक ही इंडिपेंडेंट सोर्स होना चाहिए उस सर्किट में, independent source, source, then, then the response, then the response will be, will be scaled by, scaled by the same, the same factor, the same factor by which, by which the source, the source, the source has been scaled. इसका मीनिंग क्या हुआ? इसका मीनिंग ये हुआ कि अगर आपके पास कोई नेटवर्क है जिसमें आपका एक इंडिपेंडेंट सोर्स है, जिसमें एक इंडिपेंडेंट आपका सोर्स है बेटा, एक इंडिपेंडेंट आपका क्या है बच्चे, सोर्स है, और रेस्ट आपका रेजिस्टिव नेटवर्क आपका है, करेक्ट है। तो जो अगर अब आप सोर्स को स्केल करते हो, सोर्स में कुछ वैल्यू बढ़ाते हो, घटाते हो, कुछ भी करते हो, तो उसका डायरेक्ट इंपैक्ट किसके ऊपर पड़ता है हमेशा, जो भी आपका रिस्पॉन्स होता है। For example sir, power calculation में भी इसका कुछ कंसेप्ट होता है कि अगर हार्मोनिक्स वाला प्लीज वो बता दीजिए। पावर कंसेप्ट में इसका अभी यहां एप्लीकेशन नहीं बेटा, पावर कंसेप्ट में बिल्कुल एप्लीकेशन सुपरपोजिशन का है, बट आपको रिस्पॉन्स ही कैलकुलेट करना, उसी बेस पे फर्स्ट की वजह से इतना पावर गया, सेकंड की वजह से इतना पावर गया, उसी बेस पे कैलकुलेशन करना है। लेकिन उसको जब न्यूमेरिकल आएगा तभी समझा पाऊंगा, ऐसे थ्योरी में उसको बता पाना इतना आसान नहीं है। और हार्मोनिक्स और हार्मोनिक्स कहां पहुंच गए भाई, ठीक है, नेटवर्क, network theory पढ़ रहे हो ना, तो उसी के ऊपर बात करेंगे ना हम लोग, ठीक है। चलिए आप देखिए ध्यान से, तो मैंने कहा मेरे पास मान लो कोई एक नेटवर्क है, फॉर एग्जाम्पल कोई भी ले लो, इट्स योर चॉइस, ठीक है। ये लो एक कुछ इस तरीके का नेटवर्क हमने ले लिया, ओके, ये ले लिया, सही है। ये लो कुछ इस तरीके का हमने एक सिंपल सा रेजिस्टिव नेटवर्क ले लिया, वैल्यू दे दिया, मान लिया ये वन ओम है, ये आपका क्या है टू ओम है, नहीं ये भी वन ओम दे देता हूं, और इसको दे देता हूं टू ओम, इसको दे देता हूं मैं टू ओम, इसको कितना हो गया one one two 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 combination one one और थ्री, तो इसको मैं दे देता हूं पंद्रह वोल्ट, सही है। अब देखिए जरा ध्यान से, मान लिया कि मैं रिस्पॉन्स चाहता था यहां पे, यहां पे चाहता था V एंड यहां पे चाहता था करंट की वैल्यू, करेक्ट है। जो आपको समझना है वो ध्यान सुनना जरा। तो आपके पास V अगर है तो V इज द रिस्पॉन्स, तो रिस्पॉन्स अगर V निकालना था तो मैं कैसे कैलकुलेट करता, सोच के देखो जरा। आपके पास क्या है, ध्यान से देखिए, अगर I कैलकुलेट करना है तो सिंपल सा है ना I कैलकुलेशन, क्या I की वैल्यू आ जाएगी जल्दी से बता दो मेरे को। ये कितना है वन और वन, ये कितना हो जाएगा टू, ये भी कितना है टू, टू टू का कॉम्बिनेशन कितना बनाएगा बेटा, टू टू का पैरेलल कॉम्बिनेशन कितना होगा वन, वन प्लस टू करोगे थ्री आ जाएगा, पंद्रह डिवाइड बाय थ्री कर दोगे तो यहां करंट तुम्हारी आ जाएगी कितनी, पांच एम्पियर। सही है, पांच एम्पियर यहां करंट आ गया। अब अगर ये पांच एम्पियर है तो बताइए इधर भी टू ओम इधर भी टू ओम तो बराबर जाएगी ना करंट, तो इसका मतलब ये करंट कितनी आ गई बेटा, this has become two point five ampere. कितनी बेटा, टू पॉइंट फाइव एम्पियर। तो कितनी आ गई, टू पॉइंट फाइव एम्पियर। अगर टू पॉइंट फाइव एम्पियर करंट है तो V की वैल्यू कितनी आ गई, तो V is equal to कितना आ गया, टू पॉइंट फाइव वोल्ट, एंड करंट की वैल्यू कितनी आ गई, टू पॉइंट फाइव एम्पियर। नाउ, नाउ सोचो, अगर मेरे पास, अगर मेरे पास इसको मैं स्केल करना चाहूं, या तो कम कर दूं या तो ज्यादा कर दूं, या तो मल्टीप्लाई किसी फैक्टर्स कर दूं या तो मैं डिवाइड कर दूं इसको, ओके। तो मान लिया मैं इसको क्या कर दिया, मैं इसको मल्टीप्लाई दो से कर देता हूं, करेक्ट है। मैं इसको मल्टीप्लाई कितने से कर दिया, दो से कर दिया। तो मैंने कहा जो मल्टीप्लाइंग फैक्टर है उसको मैंने दो से इसको मल्टीप्लाई कर दिया, तो अब जो रिस्पॉन्स आपका है वो उसी फैक्टर से वो भी मल्टीप्लाई करेगा। लेकिन ये तभी ट्रू है जब नेटवर्क में केवल एक ही इंडिपेंडेंट सोर्स हो। अगर एक से ज्यादा इंडिपेंडेंट सोर्स होंगे तो ऐसा कभी मत करना, इतना बड़ा ब्लंडर मत कर देना कि आप उसमें भी रिस्पॉन्स को आप स्केल करते चले जा रहे हो। तो अगर मैंने यहां फैक्टर टू से क्या कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, let assume it this value is K factor, okay. तो आप बताइए जो नया रिस्पॉन्स आएगा V new is equal कितना आएगा, K times of V old, और जो आई न्यू की वैल्यू आएगी that is equal to K times of I की कौन सी वैल्यू, ओल्ड वैल्यू, करेक्ट है। अब K की वैल्यू कितनी है, टू है, तो टू इंटू कितना, टू पॉइंट फाइव, तो कितना आ गया, पांच वोल्ट की इक्वल। सिमिलरली टू इंटू कितना, टू पॉइंट फाइव, कितना आ गया बेटा, पांच एम्पियर की इक्वल। ये सिर्फ और सिर्फ इस रिस्पॉन्स के नहीं है, you can calculate this response also. इसको V1 मान लो, इसको I1 मान लो, तो I1 V1 जब पहले रहा होगा तो वैल्यू जितनी आएगी, अब अगर टू से मैंने इसको फैक्टर से मल्टीप्लाई किया तो रिस्पॉन्स भी आपका सेम फैक्टर से मल्टीप्लाई हो जाएगा, करेक्ट है। तो ये आपका क्या है, this is the homogeneity principle. इससे ज्यादा कुछ भी नहीं होमोजेनिटी प्रिंसिपल में, ना ही इससे ज्यादा कुछ करने की आपको जरूरत है, करेक्ट है। तो नीचे एक पॉइंट लिखे, नीचे एक पॉइंट लिखे, नीचे एक पॉइंट लिखे, नीचे एक पॉइंट लिखे, हियर, हियर, नीचे एक पॉइंट लिखे बेटा, here, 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 if the, if the independent source is scaled by factor K, is scaled by factor K, is scaled by factor K, then then, then the response voltage and current, the response voltage and current, voltage and current, voltage and current will also be, will also be scaled by same factor, will scaled by same factor K, same factor K, same factor K, correct है, सेम फैक्टर K। तो मैंने कहा कि आपका V new, नोट कर लेना इसको, I new जो होगा that is equal to K times of V old, note कर लेना बड़ा इंपॉर्टेंट है, K times of I old, and अगर पावर की बात की जाए P न्यू की, उसी में इसी रेजिस्टेंस पावर की बात की जाए तो इसको अगर स्केलिंग फैक्टर टर्म लिखना है तो K स्क्वायर टाइम्स ऑफ P कितना ओल्ड की इक्वल। ये तीनों नोट कर लेना बेटा, बहुत काम आएगा बॉक्स टाइप के क्वेश्चंस में, बहुत ज्यादा काम आपके आएगा। ओके, तो ये नोट कर लेना इसको कि वोल्टेज का रिस्पॉन्स के टाइम्स हो जाएगा, करंट का रिस्पॉन्स के टाइम्स हो जाएगा, बट पावर का जो रिस्पॉन्स होगा वो के स्क्वायर टाइम्स हो जाएगा। ये प्रूव भी कर सकते हो। यहां का अगर पावर कैलकुलेट करोगे तो 25 का 2.5 का स्क्वायर इंटू 1 कर लो जी, जितना पी ओल्ड आ जाए। अब उसमें जब ये अगर 2 टाइम्स हुआ आपका तो ये करंट आपके भी 2 टाइम्स हो गई, तो इसका मतलब पावर कितना हो जाएगा, 4 टाइम्स होगा ना, तो मतलब के स्क्वायर टाइम्स हुआ ना आपका, तो इसीलिए पावर जो होगा के square times of P old value के इक्वल होगा। This is the homogeneity principle and this is very important for all of you to recall. But ये वाला पार्ट आप लोग छोड़ देते हो, आपको लगता है अरे ये तो एवं ही है, इसको क्या करेंगे जान, सीधे क्या पढ़ते हो, सर्किट बना के एक सोर्स को डीएक्टिवेट, दूसरे सोर्स को एक्टिवेट, यही कर पढ़ते हो। ये है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, ये सब आपको पता होना चाहिए जब भी आप थ्योरम्स करो। इतना ज्यादा इसीलिए बता रहा हूं कि आप गलती कहीं ना करो, करेक्ट। आगे बढ़ सकते हैं बेटा, इतना क्लियर हो गया सबको। एक एक चीज एकदम ध्यान से सुना करो, एक एक वर्ड्स को मेरे ध्यान सुना करो। जब भी न्यूमेरिकल करो तो उसको जस्ट अप्लाई कर दिया करो। और ज्यादा है ना ये 10-10 घंटे जो लोग पढ़ाते हैं ना इस चीज को, फर्जी का फालतू का, उस पे जबरदस्ती उसको टांग लेते हैं ना, एक झुंझुना टाइप का होता है ना, उसको पकड़ के टांग, टंग जाते हैं और उसी में 15 घंटे उसी बताते नहीं ऐसा होता है वैसा होता है, ठीक है, कुछ नहीं होता। सिंपल सी चीज को इतना कॉम्प्लिकेटेड क्यों बनाते हो आप लोग, करेक्ट। चलिए, तो अगर हो गया हो तो बेटा एक बार यस करके एकदम ना एनर्जी मेंटेन रख, रखा करो, एकदम समझ जो चीज आए तुरंत उसको तुरंत बोला करो यस सर, नेक्स्ट बढ़ते हैं सर, तभी तो ना मजा आता है, अदरवाइज कहां मजा आता है। Okay, theorems and source transformation और मैक्सिमम पावर, ये सब कुछ ना आपको इतने सुपर्ब तरीके से मैं बताने वाला हूं ना कि आप कभी एक्सपेक्ट नहीं किए कि ऐसा भी बताया जाता है, ठीक है। चलिए हो गया बेटा, यहां तक डन, यहां तक डन, यस सर, हो गया क्लियर बेटा।
ओके, जल्दी मुझे रिस्पॉन्स कर दीजिए तो मैं आगे बढ़ सकूं। एकदम ना अपने आप को थोड़ा सा ना मेंटेन करके रखा करो, जैसे जितना टाइम आप लोग सजने में लगाते हो ना अपने आप को, शादी ब्याह में जाते समय, उतनी एनर्जी यहां पे भी दिखाया करो, उतनी ही एनर्जी आपकी यहां पे भी होनी चाहिए, अदरवाइज कोई मीनिंग नहीं बेटा, कोई भी मीनिंग नहीं है आपके पढ़ाई लिखाई का, ठीक है। जितना शादी में सज संवर के निकलते हो ना, एकदम पूरा डेंट पेंट पोत पात के पूरा, मतलब कोई गाल वाले यहां ऐसे छू लेते ऐसे लेयर निकलती है मोटी मोटी, समझ रहे हो? मैं देखा हूं ऐसा सज जाएंगे। जो लोग थोड़े सांवले हैं वो मारते हैं क्रीम पाउडर लगा लगा के, ठीक है। उसके बाद जो लोग बेचारे, अ, वो हैं जिनका रंग और काला है, जैसे देखो हमारे साथ बैठे हैं आज दीपक भाई, ठीक है, तो वो, वो क्या करेंगे, फेयर एंड लवली के पूरा पैकेट ही लगा डालेंगे, ठीक है, कि साला गोरा तो बनना है चाहे कुछ भी हो जाए। <laughs> ठीक है, दोनों के लेते हैं। हाँ बेटा, रिस्पॉन्स का मतलब क्या होता है? रिस्पॉन्स का मतलब, रिस्पॉन्स का मतलब ही क्या होता है? वोल्टेज, करंट और power. Simple. Superposition is applicable with the voltage and current response, but एक प्री एक, एक अलग वे में पावर को हैंडल किया जाता है। बट डायरेक्टली मत लिखना पावर के केस में सुपरपोजिशन डायरेक्टली एप्लीकेबल, नो, ऐसा मत बोलो। बट हाँ उसको <laughs> हाँ, तो ये सजना धजना बंद कर दो बच्चे, ठीक है। हाँ तो ये मैं देखा हूं ना, मेरे घर में भी है ना नेहा मैडम, ठीक है, मतलब हमारी वाइफ जो है, ठीक है, जब भी कुछ होगा ना ऐसा सजावट चलेगा ना कि मतलब कि समझ रहे हो, हाँ, और मैं मेरी दाढ़ी बढ़ी रहेगी तो मुझको ज्ञान लोग दे देंगे, अरे मैं कहाँ लगाऊं क्रीम व्रीम, जगह भी है कहीं बची हुई है शकल पे, ठीक है, तो इसलिए मैं कहता हूं मैं फ्री हूं भाई, मुझे कोई जरूरत नहीं क्रीम श्रीम की। <laughs> एनर्जी मेंटेन रखो, क्लास को ना एंजॉय किया करो। क्लास में इतने इतने सीरियस क्यों हो भाई, ठीक है, सीरियस मत रहा करो इतना। चले, मजा आया, ओके चलो अच्छी बात है। कौन बोला आशुतोष कुमार? अभी तुमने देखा कहां है बेटा? हाँ, एक से एक पड़े हुए हैं, अभी देखे कहां हो। चलो कोई बात नहीं, ओके फाइन। अब बढ़े, आगे बढ़े, अब नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, चले। बाबा हो सर आप, हाँ बाबा ही समझो, ठीक है। अब देखिए, अब नेक्स्ट बढ़ते हैं। अब यहीं पे एक प्रिंसिपल और आता था जिसका नाम था एडिटिव, एडिटिविटी, एडिटिविटी क्या नाम है, पढ़ने में भी दस बार डीटी डीटी कर दिया जा रहा है, ठीक है, एडिटिविटी प्रिंसिपल, करेक्ट है। अब इसमें क्या होता है बता चुका ऑलरेडी, बार बार वही नहीं बताऊंगा, बता दिया मैंने। तो एडिटिविटी प्रिंसिपल में मैंने क्या बताया, इसमें बस एक लाइन लिख लो, जो यहां लिखवाया था ना मैंने, यही है additivity principle. Response I and V, वी एंड आई लिख देता हूं, वी ऊपर लिख दो, सुंदर लग रहा था बस। कई लोग अब डाउट में आई ऊपर लिख दिए तो, अरे भाई लिखो ना, कौन मना किया तुमको। ये लो वी आई, इसको लिखा के वन आई एस वन, ऐसे लिख दूं के टू आई एस टू। कुछ कहेंगे सर आपने यहां वी एस वन लिखा था, अरे यार जो मनवाए वो लिखो ना, कोई भी ले लिया ना कांस्टेंट टर्म, कुछ भी लिख दो। ये सब क्या independent sources, K three V S one, चलो ऐसे कुछ लिख दिया। ये के वन डैश लिख दिया आई एस वन, मान लो K two dash I S two plus K three dash V S one, सही है। तो ये आपका क्या हुआ, this is the response is the sum of the responses due to, responses due to एक एक इंडिविजुअल की वजह से ये रिस्पॉन्स आया, दूसरे की वजह से ये रिस्पॉन्स आया, तीसरे की वजह से ये रिस्पॉन्स आया, फिर तीनों को हमने सम कर दिया, that is known as additivity principle. तो लिखिए, a network comprising of, a network comprising of, a network comprising of several independent sources, लिख लीजिए इस पॉइंट को, a network comprising of several independent sources, several independent sources, sources, then the response, then the response at a particular branch, at a particular branch, particular branch, particular branch, when all the sources acting together, when all the sources acting together, ये ना, ये देखो सारे सोर्सेस में हो गए, सब एक साथ एक्ट करेंगे तो ऐसा रिस्पॉन्स आने वाला है, ठीक है। When all the res-, all the sources acting together is equal to the, is equal to the, is equal to the sum of, sum of, sum मतलब S U M वाला sum, S U M कक्षा एक वाला S U M, okay, sum of individual responses, sum of individual responses acting alone, acting alone at a time, acting alone at a time, correct है, at a time. इसका मीनिंग ये हो गया कि जो टोटल रिस्पॉन्स है अगर सारे सोर्स को एक साथ एक्ट करा दिया जाए तो वो क्या मिलेगा, sum of the individual responses. मतलब ये एक इंडिविजुअल रिस्पॉन्स है, जब ये रहा होगा तो ये सब आपके नहीं रहे होंगे, जब ये आ गया तो ये दोनों नहीं रहे होंगे। ओके, तो आप ध्यान रखना हमेशा कि आपका डीएक्टिवेट करना होता है, डीएक्टिवेट करना होता है किसको, अदर सोर्सेस को, while finding individual response. Okay, तो डीएक्टिवेशन का मीनिंग क्या होता है ये भी जान लो, कई लोग कंफ्यूजन। डीएक्टिवेशन का मीनिंग क्या होता है जान लो इसको। अगर आपका इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है तो डीएक्टिवेशन का मतलब क्या होता है, वोल्टेज को जीरो बनाना।
सप्लाई वोल्टेज को क्या बनाना, जीरो बनाना, या इसी को हम क्या कहते हैं, शॉर्ट सर्किट, करेक्ट है। इंडिपेंडेंट अगर कोई करंट सोर्स है तो इसका मतलब क्या होता है, सप्लाई करंट को जीरो बनाना, इसका मतलब इसको हम क्या कहते हैं, ओपन सर्किट, करेक्ट है। तो ये डीएक्टिवेशन का मीनिंग होता है, याद रखना। तो आपको डीएक्टिवेट हमेशा करना होगा। एंड यहां फिर लिख रहा हूं, and do not, do not touch, do not touch the dependent sources, गलती से उसको मत कुछ कर देना, डिपेंडेंट सोर्सेस, करेक्ट है। तो डिपेंडेंट सोर्सेस को कभी भी टच मत करना, ओके, डिपेंडेंट सोर्सेस को कभी टच मत करना। जो भी करना है ना, टच करना है तो सिंपली इंडिपेंडेंट को टच करो जो अपने आप में खड़े हैं, किसी डिपेंडेंट को मत करना। डिपेंडेंट वैसे ही बेचारा डिपेंड कर रहा है, उसको तुम छूना भी मत, उसको डिपेंड करने दो उसके ऊपर, ठीक है। और अगर गलती से जिसको तुम डीएक्टिवेट किए जिस सोर्स को, उस पे ही by chance dependent source depend कर रहा है, तो डिपेंडेंट भी गए, गेम ओवर उनका भी हो जाएगा, बात खत्म हो गई, ठीक है। तो इतना टेंशन नहीं लेना। चलिए, तो ये आपका क्या था बेटा, सुपरपोजिशन थ्योरम। ये सिंपल सी थ्योरी थी, बट इस थ्योरी में मैंने वो ट्रेंडी चीजें नहीं बताई जो लोग समझाते हैं बैठा के। तो आपको क्लैरिटी देने के लिए मैंने हर वो एक पॉइंट मैंने इंक्लूड कर दिया जो आपको बताना चाहिए। आपको कभी वैसे कोई नहीं बताता सुपरपोजिशन थ्योरम को, वो अलग ही स्टाइल बताते, सब डीएक्टिवेट करके, फलाना करके, ये करके, वो करके, ऐसा करके। ओके, क्लियर बेटा, सुपरपोजिशन थ्योरम क्लियर हो गया सर।